हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और मज़े में होंगे और अपना जीवन आनंदमय बिता रहे होंगे। तो बच्चों, आज के अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं अपठित गद्यांश, अर्थात अनसीन पैसेज। तो बच्चों, अपठित से तात्पर्य है जिसे कभी पहले ना पढ़ा हो। अपठित गद्यांश वह होता है जो निर्धारित पाठ्य पुस्तकों में ना आया हो। ऐसे गद्यांशों के कुछ प्रश्न दिए गए हैं जिनको हम गद्यांश पढ़कर जानेंगे। आइए कुछ गद्यांशों को पढ़कर उसका अध्ययन करें। तो हमारा पहला गद्यांश है, सफलता बस यूँ ही हाथ नहीं लगती। इसके लिए आवश्यक है कि आपके उद्देश्य स्पष्ट हों और आपको आत्मविश्वास हो कि आपकी जो राह चुनी है उस पर आप तमाम व्यवहारिक अव्यवहारिक रुकावटों के बावजूद चलते रहेंगे। पर क्या स्पष्ट और आत्मविश्वासी होना इतना सहज है? सकारात्मक सोच यूँ ही तो विकसित नहीं हो जाती। कितने हीन भाव और ग्रंथियों से आज के प्रतियोगितापूर्ण समय में युवा ग्रसित रहते हैं। सकारात्मक सोच के लिए सबसे पहले आवश्यक है कि आप जानते हो कि आपकी कमियाँ और खूबियाँ क्या है। कमियों को आप अगर पूरी तरह दूर ना कर पाएँ तो उन्हें अपनी खूबियों से ढकना तो सीख ही सकते हैं। तो आपने सबसे पहले गद्यांश अच्छे से दो तीन बार पढ़ना है, उसके बाद प्रश्न पढ़ के गद्यांशों में से ही उत्तर देना है। जैसे हम इसका पहला प्रश्न पढ़ेंगे, सफलता के लिए क्या आवश्यक है? इसका उत्तर है, सफलता के लिए आपके उद्देश्य स्पष्ट होने चाहिए तथा आपके अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए कि आपने जो राह चुनी है आप तमाम रुकावटों के बावजूद उस पर चलते रहेंगे। अब बच्चों, बाकी के प्रश्न आप पढ़िए और उनके उत्तर इस गद्यांश में से ढूंढिए। तब तक हम अगले गद्यांश की ओर बढ़ते हैं। तो अगला गद्यांश है हमारा संसार के विकसित देश, जैसे जापान, अमेरिका, रूस तथा जर्मनी आदि समृद्ध देश कैसे बन गए हैं? निश्चय ही कठोर परिश्रम द्वारा। जिस राष्ट्र के लोग दृढ़ संकल्प तथा परिश्रम पूर्वक कर्म में लीन है, उनकी उन्नति तथा प्रगति अश्वंभावी है। परिश्रमी व्यक्ति विश्वास पूर्वक मार्ग की बाधाओं को हटाता हुआ निरंतर अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर रहता है। जो परिश्रम से जू चुराता है वह सदा दीनहीन ही बना रहता है। संसार में जितने महापुरुष हुए हैं उनकी महानता के पीछे कठिन परिश्रम ही रहा है। चाहे न्यूटन और रमन जैसे वैज्ञानिक हो या शेक्सपियर और टैगोर जैसे कवि, रॉकफेलर और बिरला जैसे व्यापारी हों या लिंकन और गांधी जैसे जननेता, सभी ने अपने अपने क्षेत्र में कठोर संघर्ष तथा अथक परिश्रम किया है। अब बस दो तीन बार इसे पढ़ें, उसके बाद प्रश्नों के उत्तर दें। तो चलिए एक प्रश्न पढ़ देते हैं हम, जैसे किसी भी राष्ट्र के लिए विकसित होने का मूल कारण क्या है? तो इसका उत्तर है, किसी भी राष्ट्र के विकसित होने का मूल कारण कठोर परिश्रम है। ये परिश्रम पर गद्यांश था, इसीलिए परिश्रम शब्द इसके अंदर आया है। अब बाकी के प्रश्न आपने पढ़ने हैं और इसके उत्तर इसी गद्यांश में से ढूँढने हैं। तब तक हम अगले गद्यांश की ओर बढ़ते हैं। तो अब हम अपना अगला गद्यांश शुरू करते हैं। मुखिया किसे कहते हैं? मुखिया शब्द मुख शब्द से बना है। जिस प्रकार मुख सब अंगों में श्रेष्ठ है और यदि वह काम करना बंद कर दे तो शरीर के सभी अंग निकम्मे हो जाएँगे। उसी प्रकार मुखिया भी एक पूज्य, सदाचारी, श्रेष्ठ, सज्जन पुरुष होता है। मुख के दो कार्य हैं, खाना और बोलना। खाने और बोलने का एक द्वार है। सच्चा मुखिया वही है जो सोच विचार करके बोले और किसी का पैसा भी ना खाए। बुद्धिमान मनुष्य वह है जिसका मुख दिल में हो, अर्थात जो सोच समझ कर बोलता हो। मूर्ख वह है जिसका दिल मुख में हो, अर्थात जो उसके मुख में आए वह कह दे। आप भी अगर शुभ संकल्प मन में धारण करोगे और अशुभ वचन मुख से ना निकालोगे, सोच समझकर चलोगे तो पौ बारह हैं, आपसे स्वयं ही शुभ कार्य होते रहेंगे और आपका बाल भी बांका ना होगा। जिधर जाओगे उधर आपका यश होगा। अब आपने दो तीन बार इस गद्यांश को पढ़ना है और फिर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जैसे कि हम पहला प्रश्न पढ़ते हैं, मुखिया कौन होता है? तो इसका उत्तर है, मुखिया वह श्रेष्ठ व्यक्ति होता है जो पूज्य, सदाचारी, श्रेष्ठ तथा सज्जन होता है। अब इसी तरह आपने बाकी के प्रश्नों के पढ़कर उनके उत्तर देने हैं। तब तक हम अगले गद्यांश की ओर बढ़ते हैं। वायु प्रदूषण का सबसे अधिक प्रकोप महानगरों पर हुआ है। इसका कारण है बढ़ता हुआ औद्योगिकरण। गत 20 वर्षों से भारत के प्रत्येक नगर में कारखानों की जितनी तेजी से वृद्धि हुई है, उससे वायुमंडल पर विपरीत प्रभाव पड़ा है, क्योंकि इन कारखानों की चिमनियों से 24 घंटे निकलने वाले धुएँ ने सारे वातावरण को विषाक्त बना दिया है। इसके अलावा सड़कों पर चलने वाले वाहनों की संख्या में तेजी से होने वाली वृद्धि भी वायु प्रदूषण के लिए पूरी तरह से उत्तरदायी है। इन वाहनों के धुएँ से निकलने वाली कार्बन मोनोऑक्साइड गैस के कारण आज ना जाने सांस और फेफड़ों की कितने प्रकार की बीमारियाँ आम बात हो गई हैं। इधर बढ़ती हुई जनसंख्या, लोगों का काम की तलाश में गाँवों से शहर की ओर भागना भी वायु प्रदूषण के लिए अप्रत्यक्ष रूप से उत्तरदायी है।
शहरों की बढ़ती जनसंख्या के लिए आवास की सुविधाएँ उपलब्ध कराने के लिए वृक्षों और वनों को भी निरंतर काटा जा रहा है। वायु प्रदूषण को कम करने वाले साधनों की हमें खोज करनी चाहिए। पर्यावरण की सुरक्षा के लिए अधिक से अधिक वृक्ष लगाने चाहिए। अब इस गद्यांश को भी आप दो तीन बार पढ़ें और फिर प्रश्नों के उत्तर दें। जैसे पहला प्रश्न है, वायु प्रदूषण का सबसे अधिक प्रकोप महानगरों पर ही क्यों हुआ है? तो इसका उत्तर है, वायु प्रदूषण का सबसे अधिक प्रकोप महानगरों पर ही इसलिए हुआ है क्योंकि बढ़ते हुए औद्योगिकरण के कारण महानगरों में कारखानों की संख्या में तेजी से वृद्धि हुई है। कारखानों से निकलने वाले धुएँ ने पूरे वातावरण को विषाक्त बना दिया है। बच्चों, अब बाकी के प्रश्न आप पढ़ेंगे और इस गद्यांश में से ही उसके उत्तर ढूंढेंगे। तो बच्चों, इसी तरह के गद्यांश आपने पढ़ने हैं और इसी गद्यांश के अंदर से उनका उत्तर ढूंढकर आपने देना है। इसमें कोई कठिनाई नहीं है, परीक्षा में इसमें पूरे नंबर आपके आने चाहिए। अब आप अपठित गद्यांश का अभ्यास कार्य स्वयं कीजिए।